अजिय व्यांदर दिस्केशन विज सुलूशन के साथ मैं हूं आपके मिजबान मुदसर हुसे नाजरी प्रोगार्म डिसकेशन विज सुलूशन में आज हम बात करेंगे भारत के एलेक्शन चे बाद तीसरी बार हकूमत बीजेपी ने बना लए है, निरिंदर मोधी तीसरी बार वजीर आदम मुन्टेक हो चुके हैं, उसके बार की सुर्टिहाल यकिनी तोर पे बड़ी खतरनाक किसम की सुर्टिहाल नजर आ रही है, क्योंकि वहां पर तीस करोड से जायद मुसल्मान जो भार का क्या कहना है, कि बीजेपी की हकूमत आने के बाद भारत में रहने आले मुसल्मानों समयत कश्मीर का जो मसला को कि 5 अगस 2019 के बाद निरिंदर मोधी ने दूसरी बार जब बसरे इक्तिदार आए थे, तो उस वक्त उन्होंने 5 अगस्त के एकदाम के जरी जो कश्मीर की ख करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम पार्लिमेटेरिन की गुफ्तुबू आपको सुनाते हैं, उसके बाद गुफ्तुबू के सिलसले को जारे रहेंगे, आज हमारे साथ मेमान मौझूद है, जाविद कान जिदून यो खुद सीनियर जेनलिस्ट भी हैं, और खास दूर भारत म भी बतोड जेनलिस्ट अपने फराइज अंजाम दे चुके हैं, इस वक्त एक एहम ब्राडकास्ट अधारे के सरवराभी हैं, उनके साथ भी गुफ्तुबू के सिलसले को बढ़ाएंगे, लेकिन सबसे पहले पार्लिमेटेरिन की गुफ्तुबू सुनते हैं, उन्हों ने अधारे क्या किया? इसलिए मेरे ख्याल में मुदी वो इस तरह भी है कि वो अपने पली से खुद बनाते हैं, वो तर्की पे जा रहा है, हम निचे जा रहे हैं, आपको मुदी की मेंटालिटरी से ही पता चल जाता है, मुदी नो तो बिलकुल उसको जैसे कहते हैं कि जी कितने आप खबने पढ हिंट है, हिंदू के साथ हमारा घुजारा मुसल्मानों का तकरीबान नामोंकिन है, और उस में उपर मुदी जैस एक्स्ट्रीमिस जो है, पहले फिर भी रह रहे थे, मुदी ने आपको उपर उसको जैसे कहते हैं, कटलिस्ट किया है, और मुदी किया है, अब तो मुदी के खुद मुदारी और उनकी आजादी है रहे के ताहित है, इंडिया का मसले है कि एक तो इंडिया ने युनाइटेड नेशन के एक इंपॉर्डिन चार्टर को बॉल्डोर्स किया, और दूसरा उसके उपर आर्टिकल 317 वोक करके कश्मीरी पे एक जबरी खब्जा किया है, जिसकी उन्हें मजामत का सामना है, और पाकिस्तान उनके इस घासिबाना कब्जे के खिलाफ पाकिस्तान का एक एक बच्चा, एक एक नौजवान, इंडिया के इस इखदाम के खिलाफ भरपूर्स हरा पायते हैं, लेकिन बहुत से हमारे भी रिलेटिव जानने वाले हैं, जो रहा हैं, उनकी परसेंट इंडियन मुसलिम्स अपने बच्चों को अमेरिका, लंडन, कैनडा भेज भूर्ण वो इंडिया में नहीं रख रहे हैं, उनकी प्रॉपरटीज को बेचने नहीं दिया जाता है, उनकी प्रॉपरटीज पर कब्जा किया जा रहा है, तो मैं सम तो मुसल्मान इंडिया की एक दूसी बड़ी कुवत वहां पर मौजूद है, उनकी खिलाफ होने वाले जुम के खिलाफ वाज को लिए तो ये बड़ा कश्मीर के इशु की उपर तरीक इनसाफ के बड़े कंसर्ण्स है, और हम अपने कश्मीर बायों के साथ खड़े हैं, इंडिया में जो मुसल्मान है या कश्मीरी मुसल्मान है, जी दे कि वही हमारे तरीक इनसाफ का वही नदरिया है जो हमारे बाबाय काईद मحمد अली जना का था, जी दे कि कश्मीर जो है ये पाकिस्तान का शारक है, और ये पाकिस्तान का टूटा हुआ तंग है, और कश्मी कि लिए झब इन्हों ने इनडिया इंडिया ने जो वहां पर लीजिसलेशन की कश्मीर के हुआले से तो तरीक निसाइब और इमरान खान साब नें इंडिया के साथ अपने तालुकाद तमां के ताम मुंकता कर दिये हम ने उם केसा तिजारिगी तालुका, सिफारिदी तालुका एश्यो की अवपर इमरान खान छाइज जो स्टेन्ड लिया था हो ताарीख का हसा है तारीख याद करीगी इन्शाहला जब इमरान खान खान वापस प्राइम मनिस्टर में इंशाला हम दोबारा अपने कश्मीर बायों के आवाद की हकुमत इस दफ़ा जिस तरह आई आपको पता है मुझी साब का बड़ा नारा था चार सो पार करेंगे वह चार सो पार तो नहीं कर सके के साथ उन्होंने गवर्मन बनाई है और उनके अलाइज जो हैं कि अब उनके पास टूठ हड मुझार्टी सिंगल नहीं थी तब उनके एलाइज जो हैं वह ने किश्मीर पर इसकिसम की हर्कतें नहीं करने देंगे जो पहले माजी में वह करते रहें इंडिया के मसल्मानों को जया है कि धश्का लगा होगा मुझी साहाब के बने से हमें भी लगा होगा क्यों कि वह कुद्धिए कर दो पकास्तार पौक्स.नियों के थी नहीं के लिए एक ऐसा जहिन रखते हैं。 जो सुष्धिता, इस सुमर में न आते हैं नधे नहीं देहने हैं मेरे कह हए क्याल में यही एक ही लीडर है जो कश्मीर का मसला हल कर सकता है जिसना जिस तरह उन्होंने बिन अक्वामी स्था पे अक्वामी मुताहिदा में कश्मीर के लिए बात की तो मेरे ख्याल में ये तो एक किलोना है इसे इतना बड़ा मसला जो कश्मीर का है इसे हल कराना और इस तरह का सोच रखना के शाबश्रीप इस मसले को हल का हल करेगा तो मेरे ख्याल में ये खरगोष्ट की नीन का वाल मस्ट कश्मीरी हग की हुद्री राइड़त चाहते हैं उसको मेलना चाहिए और वहां पे जो इंतिहा पसंदों की हुकूमत आई है इन्शालला उलजीज टफ्ताइन उल्टा डिफेंड किया था उनकी पॉलिसी को कि उनको बंद बानने चाहिए मैंने तब भी यह कहा था कि जो हिंदुत्वा की जो पॉलिसी है जो बीजेपी की है लास्ट टाइम भी जब यह हुकुमत मेह थे इन्होंने आर्टिकल 370 को रिवाक किया था इन्होंने कश्मीर पॉलिसी है जो हिंदुत्वा की पॉलिसी है बेजीपी की एक्स्ट्रीमिजम यह समझते हैं कि सिर्फ बलकि मैं हुए बाबता हूं इनके अगर आप क्लिप्स देखें ना इनके मुल्क में जबर और तशर्दद देखें तो इनके जो अकलियत है ना वेश और शुदर वो ने सुनी जो पार्लिमेटर ने चाहिए तैरीक इनसाफ से तालुक हो या मुख्लिक स्यासी पार्टियों से तालुक हो उन्होंने कश्मीर के मामले पर भी मौजु सवालात उठाए कि कश्मीर का मसला अब हल होना चाहिए और खासवर पर बीजे पी की जो हकूमत आई है उस नेरेटिव उसका ब्यानिया मुसलमानों के खिलाब फे तो कश्मीरियों का मुस्तक्षिछ तो खत्रे में ही है सतर सालों से लेकिन अब भारत में रहने वाले मुस्तक्षिछ खत्रे में इस सारे मौदब करें जारत कांच जदु नमाळ साहर्थ वीडियो लिंक के जरिये सब्सक्राइब भारत के वाले से बड़ी गेरी नज़र रखते हैं, बेनलगवामिमूर के माहर भी हैं, भारत में भी आप कापी अर्सा रहे चुके हैं, निरिंदर मोदी के आज जी इसकी जो सोच है, उससे क्या भारत में रहने वाले मुसल्मानों को आगे चलके खत्रा नज इसका मतलब बीजी पी ने तीस क्रोण मुसल्मानों को नजर अनास करती है? मदसर अगर आप देखें तो बारतिया जनाता पार्टी पहली दफ़ा जो एक्तिदार में आई थी, वो 2014 में आई और उस वक्त ये समझा गया था कि बारतिया जनाता पार्टी एक एक आम है, उसका RSS का बना दी तोर पे जो पुलिटिकल इसके गॉड़ फादर्स हैं, बार में वो किसी भी माइनारिटी को खास पर पे मुस्लमानों को तो इंदोस्तान में वो समयते हैं जगा उनके लिए नहीं, तो 2014 के बाद फिर 2019 में फिर से एक्तिदार में आए, तो 2019 के जो इंतखाबात हुए तो वो इंटायली एंटी मुस्लिम कैमपेंग चला के उनोंने मिज लिए तो मोधी साब ये समझे के एंटी मुस्लिम जो नारा है वो भारत के जो लोग हैं उसको वो ले पा रहे हैं और मुस्लमान क्योंके वैसे ही अंडर प्रिविलिज्ड हैं और उनकी जो एकनामिक और माशी के अलाहत हैं वो को बहुत आदा अच्छा भी नहीं तो उस व क्योंके पावर्टी के बिलो पावर्टी लाइन के जो मिजॉरिटी लोग हैं भारत में उसमें सबसे बड़ी तादाद जो है वो मुस्लिम्स की है फिर एजुकेशन में भी वो पीछे हैं जॉब्स भी उनको नहीं दिये जाते हैं प्रापर्टी उनको खरीदने की भी कोई हकूक नहीं है फिर जो सिटिजन शिप एक्ट बना उसमें तो बिल्कली मुस्लिम्स को मारजिनलाइस कर दिया गया और उनको तो यहां तक हुआ कि क्या वो भारत के शहरी हैं भी के नहीं पिर अगर आगर आप बारत के प्राइम मिस्टर नरिंदर मोधी की स्टेट्मेंट क क्योंकि उनके तमाम मख़भी मुकामात पी जो हैं वो भारत के अंदर हैं बीजेपी और संग परिवार ये भी समयता है कि मुस्लिम्स और क्रिस्टिन जो हैं क्योंकि उनके मुखभी जितने एम उनके मुकामात हैं वो मुल्क से बाहर हैं तो इनका तो तालुक बारत से नह की कोशिश की कश्मीर से जबरदस से इसकी मुखालफत पे हुई कश्मीरियों ने बड़ी कुर्बानिया में दी तो आप अगर इस सेलेक्शन पे पहुंच जाएं टुएंटी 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 फॉर की उपर तो आप देखते हैं कि आप जो आपने बात के आगाज में बात की तो अप एलेक्शन की कैमपेंग के अंदर नरेंदर मोदी और उसकी तमाम जो बड़ी क्यादत थी उन्होंने पाकस्तान के खिलाफ बयान देना शुरू कर दिये फिर यहां तक कि उनके वजीर दफार वजीर दाखला ने कहा कि हम आजाद जमून कश्मीर जो है वो का वो इस्सा है और हम ताकत के उसके बेसिस के उपर वो पाकस्तान से ले गए तो यह वो प्रावकेशन थी फिर उन्ही तकरीरों में मोदी साब ने भारत के मुस्लमानों को इन्फिल्ट्रेटर भी कहा तो यह उनकी कोशिश थी कि ट्विंटी नाइंटीन में जो उनको एक सुपोर्ट मिली थी जो हाट कोर हिंदुत्वा का वोट था हिंदुस्तान के अंदर कि उसको फिर से वो उसको वेक अप कॉल दें और उनी बेसिस पे यानि एंटी मुसलिम और एंटी पाकस्तान बेसिस के उपर अपना वोट जो है ले सके मगर ऐसा हुआ नहीं कि भारतिया जदुन साब एक चीज़ ये भी बताईगा है कि वो जो 26 पार्टियों का इतहाद है वो जो वहां पर मौझूद है जिस पर गाहुल गांदी है और दीगर पार्टियां मौझूद है क्या वो कोई टफ टाइम देंगी बीजेपी को या वो कोई हैटल पैदा करेंगी कि जिस देखें जहां तक जो बारत का जो पुलिटिकल डिवाइड है वो पुलिटिकल बेसिस पे तो डिवीजन उनकी मुम्किन हो सकती है मगर कोई भी वहां की सियासी जमात जो है वो एंटी मुस्लिम रेटरिक से पीछे नहीं अटी पाकस्तान जो उनका नेरेटिव है उससे पी का देंगे तो फिर जो हार्ट कोर हिंदू वोटर है वो हमको वोट नहीं देगा लेकिन एक आनक्सपेक्टेड बात यह हुई कि जो कांग्रिस पार्टी है उसने एक सो के लगबग सीट्स यों ले ली जिसकी तवक्वात गालबन उनको भी नहीं थी तो ये बड़ी जो गांदी के अंदर उतनी विजन भी मौजूद है तो नहीं उठा सकता ना मोदी इस तफ़को को क्या उसके सामने सब्सक्त अपोजिशन नहीं उठा सकता पांच अगस्ते सा उप्जिशन तो बड़ी सखत है मगर आपको यह देखना पड़ेगा कि अब जो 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 आपोजि को बढ़ा दें लो राउस में या अपर राउस में या वो यह करें कि उनके लिए जॉप्स के मौाकिए अगर आपने आपने इसको फालू किया हुआ है कि मोदी साब ने यह कहा कि जो इंडिया की तरकी के जो समरात हैं कॉंगर्स पार्टी उनको मुस्लमानों तक शिफ्ट करना चाहती है वो एक स्टेट्मेंट थी जिसमें को का गा गया था कि जो अंडर प्रिविलिज्ज्ड सेग्मेंट्स अफ़ दे सोसाइटी अजारे मुस्लमान उस पे सबसे उपर है तो मेरा जाती कहाल तो यह है कि इवन कांगर्स पार्टी भी जब एक्तिदार में अगर अगर उनको अगले पांच साल के बाद मुका मिलता है तो वो भी कोई बहुत जादा फ्रेंडली गर्वर्मेंट मुस्लिम्स के लिए नहीं होगी क्योंकि आप यह तरह का जो हिंदुत्वा ने एक ट्रेंड सेट कर दिया हुए है पिर आप देखा होगा आपने कावे जिला बनाए गया तो यह एक अब तरह अब देखें तो भारत के अंदर जो मार्जिनलाइस सेक्शन्स हैं जैसे आपने खुद का कि दुनिया की सबसे बड़ी मैनौरिटी जो है वो मुस्लिम्स की है भारत के अंदर उनके साथ जिस तरह का सलूक रवा रखा गया यह आपको दु रेने वाले मुसल्मानों के लिए कोई जादा अच्छा शुगन नहीं होगा तो वो परसेप्शन गलत है जो आप कह रहे हैं आप बिलकल देखें क्योंकि अगर आप इंडिया में जो रहने वाले लोग हैं जो पुलिटिकल पार्टी जब कॉंग्रिस सिक्तेदार में थी ज जब आप प्रापटी खरीदना चाहते हैं तो जब आपको जब आउनर को पता चले कि मुसलिम है और आपको याद होगा कि बड़ा एक मिश्वीर फेमस वाकिया हुआ था जिसमें उनके दो बड़े बड़े सिलाबर्टीज है जावेद अखतर साब और उनकी बेगम भी जो बड़ा खौफनाक ट्रेंड है कि मुसलिम्स को आपने हर सूरत में मारिजनलाइज रखना है उनको तालीम नहीं देनी उनको आपने जॉब्स नहीं देने उनको गुर्बत की साइकल में आपने रखने है ताकि उनके अंदर यूनिटी ना सके वो देसर अगर आप देखें तो जो उतर परदेश है अगर मुसल्मानों में यूनिटी होती है और मुसल्मान एक पड़ी लिखी क्यादत के जेरे क्यादत वो अगर इस मूव्मेंट में जाते है एलेक्शन के अंदर जाते है तो शायद उनको कुछ सीर्सवा से मिल सकती थी लेकिन मेरा ख्याल है कि ये फर्क जरूर है दोनों के अंदर कांग्रिस के अंदर और बीजेपी के अंदर के बीजेपी इन्दाई एक मुतासब किसम की पार्टी है जो शदीद किसम की नफरत करते हैं मुसलिम से अन्दा कांट्रिरी चले कांग्रिस के बारे में आप ये नहीं कह सकते हैं मगर मुस पालिसीस के दिरिये उन में नफलत पाई जाती है तो वो समय थेक उसको वो कैश कर सकते हैं जदो सब आप क्या रहे हैं आपने जिकर भी किया है क्योंकि आप जो बात बता रहे हैं यह आसे को पंदरा बीस सार पहले की बाद है उस वक्त भी मुस्लिम दुश्मन अजंडा वह कि उसके पीछे क्या वजवाद हैं देखे हैं मुदसर मैं क्योंकि मैंने खुद जाती तोर पे एक्सपिरिंस किया क्योंकि जब आप भारत से बाहर से बैठके बारत का एक नक्षा देखते हैं या उसके अंदर की डिमागरिफी को आप देखते हैं उसकी पापुलेशन के तो वह बिलकल एक डिफरिंट आपका प्रस्पेक्टिव बनते हैं लोकर आप बेखते हैं तो प्रका प्रस्पेक्टिव बेस्पेक्टिव हो जाता है अगर आप देखें तो भारत के अंदर जो मुस्लिमान रहते हैं एक तो इसकी अपनी कोई identity कोई निए हैं वह अपने आ प्रिपल्स हैं जो काम करते हैं सफाइस उतराई का वो मुस्लिम्स हैं इस से आप अंदाज़ा कर लें कि उनकी जो मिडल क्लास के अंदर मुस्लिम्स हैं उनकी तादाद ना होने बराबर है फिर बैने ये भी अब्सरव किया कि जो बड़े-बड़े ऐलीट स्कूल सिस्टम्स आएं वहां पे मुस्लमानों को दाखले नहीं दिया जाते उनके बच्चों को और ये कोशिश होती है कि इनको बिलकर रिजेंक कर दिया जाता है तो फिर वो गर्वर्मिन्ट रंस स्कूल में जाते हैं तो आपका जो जवाब सर्फ यह है कि देखें सारा काम तो तालीम से आ आते हैं तो उनका नाम जब मुस्लिम नाम होता है तो फिर उनको जारे बड़ी मुश्किलात पेशाती है तो आपका जो क्वेस्चन है कि इलाद की पसंद हो तो बहुत मुश्किल है आपने देखा होगा कि इवन सिर्फ शर्क की बनियाद पे मुस्लमानों को मारा जाता है तो ये खौफ का और एक दैश्चत का जो एलिमेंट है बीजेपी ने इंटिडूस किया जो आपका क्वेस्चन है कि क्यों नहीं कर पाते हैं तो यही वज़ा है कि आप उनको इतनी दैश्चत जदा कर दें इतना मार्जिनलाइज कर दें कि जब उनको सहर उठाने का आप मो जारे उनका भी रंगो नसल के बेसिस पे अपने आपको वो इंडियन नहीं समझते वो ज्यादा वो करीब अपने आपको चाइना के साथ अपने आपको ज्यादा एफिलियेट करते हैं तो मनीपुर का भी आपने जिकर किया तो वहां पे भी आप देख लें कि जो लो जो आप इसको नटशेल में ले आएं तो इस वक्त बड़ी खोफनाक ग्रिप में है वो हिंदुत्वा की जो ताक्ते हैं उनकी ग्रिप में है यहादा किसी ऐसी कूद को सार उठाने का मोका नहीं देंगे उनको यूनिफाई नहीं होने देंगे उनको एक सिंगल प्लैटफ बियानाता आपकी नदर से गुदरे होंगे क्यों कहते हैं कि मुस्लिम्स की बड़ती पापुलेशन जो है वो भी जो हिंदुत्वा की ताक्ते हैं उनको खतरा समझती है तो यह भी बात की जाती है कि जी देखें इनकी अबादी कितना तेजी से बढ़ रही है तो उसी वज आए कि आपको जो वजूद बारत करते हैं जिसकी डाक्मेटेशन जाए जाए कि उनको बेंगलादेश की तरफ पुश्किया जाए उनको मेहनमार की तरफ पुश्किया जाए तो अभी आप रिसेंटली आपने देखा जो शेरियत के जो हकूक है वो उन्होंने तमाम बाकी जो नेशनलिटी है अथिसेटी हमको दे दिए मुश्किया ने नहीं जाएंगा जाएंगे तो यह पेशबंदी है कि मुस्लिमानों को सारा खाने का मुख्या ना दिया जाए आखर में एक या दो सवाल हम थोड़ा कश्मीर पे पूछना चाहूं, आफरी दो सवाल होंगे, सबसे पर लिए बिताएगे, यह लोग सभा की कुछ सीटों का कश्मीर के अंदर भी इलेक्शन हुआ, इसमें इंजिनेर रिशीर साब भी जीत के लोग सभा की पार्लिमेंट प नहीं देखें, अगर आप देखें तो एक तो बड़ी इंपॉर्टन डिवलोप्मेंट यह है कि बीजेपी ने अपने वाँ पे कैनिडेट पहली दफाह ऐसा हुए कि खड़े नहीं किये, हाला कि उनका जो आर्टिकल 370 की अब्रिगेशन के बाद और जो खुसूसी का उसके खात्मे के बाद यह खाब दिखाया बीजेपी ने, कि अब यहां पे एक्विल प्राग्रस होगी, डिवलोप्मेंट होगी, और लोगों के अलाद बेटर होंगे, और जैसे इंडिया ग्रोग कर रहे है, ऐसे आप भी ग्रोग करेंगे एकनामिकली, तो उन्हों ने अपने कैनिडेर्स को खड़ नहीं किया, लेकर उसके पीछे डर यह था, कि वो जीत नहीं पाएंगे, अब दूसी तरफ देखें, तो जो वैली की अमबाद कर रहे हैं, जो कश्मीर वैली है, जहां पे मुस्लिम मिजॉरिटी है, तो वहां पे महबूबा मुफ्ती ने जो जो खड़ी हुई, शकस खागी, फारुक अब्दॉला वगरा सारे, तो उसकी बनादी वज़ा यह कि लोगों ने उनको भी रिजेक्ट कर दिया, कि वो बीजे पी के स्टूजेस हैं, उनके एजेंट्स हैं, डिस्पाइट तर फेक्ट कि महबूबा मुफ्ती ने बड़ी बातें की, और कोशिश की, जो अब्दॉलाज हैं, उन्होंने भी कोशिश की, जो अपना वोटर है, उसको एक मैसेज दें, कि अब हम बिलकल जो बीजे पी की लाइन पे आप नहीं चलेंगे, अब हम बड़े नेशनलिस्ट होगे, अब देखें, वहाँ पे बड़े अन्नो मुफ्ती की पार्टी और फारुक अब्दॉला की पार्टी, उनको बहुत बड़े सेट बैक लगाए, और दो बड़े कामन लोग जो हैं, वहाँ पे आप पारलिमेंट में उनको लोहराउसमन को रेपेजेंट करेंगे, तो कम असकम वहाँ से आवाज तो उठा सकेंगे, ए उनको रेजेक्ट किया कि उनको इतनी हमत नहीं पड़ी कि अपने कैनिडेट खड़ा कर सकें, तो यह इनहेरेंटली जो अकुपर्ट जम्यून कश्मीर से मैसेज है, वो डिफाइंस का जो मैसेज है, वो आपको बड़ा क्लिर ली नदर आता है, जैदुन साब आखर में ली वजीर आजम बने हैं, तो दूसरी बार बने थे, तो पांच अगस्त का एकदाम हुआ, इस बार कौन सा खतरनाक एकदाम आप देख रहे हैं, जो कश्मीर की अवाम के लिए बहुत ही करने जा रहा है, और आकर में थोड़ा सा ये भी थोड़ा डिस्क्राइब कर दीगा कि भारत के अंदर अब कितने हिस्से डिवाइड होने वाले हैं, जिस तरह की तहरीकें चड़ रही हैं, खास्वर पर कालिस्तान भी, देखें, अब ही मैं एक रिपोर्ट देख रहा था, बिटिश न्यूज जेंसी रॉइटर्स की, वो बड़ी इंट्रेस्टिंग रिपोर और उसमें से 80% से ज्यादा ने ये कहा कि भारत का जो इस वक्त एक वो अपनी एकनामिक डवल्मेंट की पिक्चर पेश करता है, वो बड़ी फॉल्स है, और उसका फैक्ट जो है, अगर आप उसके दर नजर डालेंगे तो आपको लगएगा कितना हकायक में फर्क है, कितना perception पेश करते हैं, अभी भी जो आट सो मिलियन लोग हैं, जो के बहुत बड़ी तादाद है, वन पैंट फॉर बिलियन लोगों का मुल्क में से, अगर आट सो मिलियन ये असी करोड को अभी भी हकूमत जो है, वो डॉल आउट करती है, जिसके बनात पे वो अपनी जिन्दग करोड की है, वो चार डॉलर से कम पे माफ़जे के उपर वो काम कर रही है, वो बड़े इस तरह के काम कर रहे हैं कि वो मजदूर के तोर पे और इस तरह के कामों में वो इन्वाल्व हैं, लेकिन क्या है, उनकी वेजिस के हैं, चार डॉलर से कम डेली उनकों दिया जाता है, तो जो इंडिया जिसका का जाता है बड़े शाइनिंग एक्जामपल है आठ फिस्द से वो ग्रोग कर रहे है तो वो एकॉनमिस्ट ही उनीक है यानि उनके अपने एकॉनमिस्ट को जब इंट्रिव्यू किया गया जो पॉल हुआ तो उसमें असी फिस्द ने कहा कि ये बड़ अरब पती इंटरम्स अफ डॉलर्स वो इंडिया के अंदर है लेकिन दूसी तरफ आप देखें तो गुर्बत के जो इंस्टांसेज एतने बढ़गे हुए है कि असी करोड़ अबादी को इंडिया डेली बेसिस पे उनको कुछ नकुछ प्रॉइड करता है कि वो खाके आप योदिया देख लें जो बड़े-बड़े स्टेप्स लिए राम टेंपल की जो कंस्ट्रक्शन थी मुस्लमानों के खलाफ बयानात थे पाकिस्तान के खलाफ बयानात थे तो योदिया में उनका अपना जो बीजे पी का नमाइंदा था वो हार गया जब उनसे पूछा गया जो सर्वे किया गया तो लोगों ने कहा कि अच्छी बात है कि हमने राम टेंपल बना दिया और आप हुआद होगा कि ये पांच सो मिलियन डॉलर से ज़्यादा की लागत से ये टेंपल बना और सा रिलेटेट इंफरस्ट्रक्शर बना तो लोगों ने ये कहा जी सबसे बड़ा जो एम उनको सामने मसला होगा वो ये होगा कि इस टेंउर को तो शायद वो किसी तरह गुजार लेंगे लेकिन अब अगली दफ़ा उनके पास इंकानात बड़े काम हैं तो अब लगता ही है कि वो ज्यादा उलज जाएंगे जो माशी सिचुएशन जो इस व शारा किया तो फिर इंडिया के टूटने के जो इंकानात है वो बढ़ जाएंगे तो अब मुझे लगता है कि उनकी इटेंशन ज्यादा फोकस होगी आप डॉमेस्टिक जो इनकी इशूज हैं खास तो पे माशी इशूज उनकी उपर जाएगी बाकी उनका जो एडवेंश किया तो जो रिस्पॉंड जो संदाज से पाकिस्तान ने भारत को किया तो मुझे नहीं लगता कि बारत के अंदर इतनी अप सकत है कि वो इस तरह का काम कर सके हाँ आकुपेट कश्मीर का तो जो उन्होंने करना था फैसला हो कर लिया अब वहां पे जो जो तहरीक चल रही ह मजामती वो तो जारी रहेगी वो तो खतम नहीं हो सकती आपने एक लाग से ज्यादा लोगों को शहित कर दिया तो लेकन फिर भी जो फ्रीडम मॉव्मेंट है वो तो ना रुकी तो अभी भी मेरा खैल है आब फोकुस उनका मुझे लगता है ज्यादा क्योंकि मेरा इस बे आपको याद हो कि बड़ा फेमस लोगन था इस बार चार सो पार वो चार सो तो पार ना हो बर्के तीन सो भी ना हुआ तो ये मुझे लगता है कि अब उनके लिए मुझे लिए मुझे लिए जो इस बड़ते हैं वो उनको ले डूबेंगी और वो अपने मसाहिल में उलज जो भारत के इस सारे सुर्ण के ला पर अपना इजारे ख्याल कर रहे थे जिसमें उन्ने एक बात वाज़े की कि भारत के लिए मुझे चैलेंज Jazz का सामना है लेकिन जो एक्दाम बोधी ने पांच जफस 2019 को उठाया अब इससे सक्त एक्दाम और शायद ना उठाया और इस दफ़ा जो सक्त अपोजिशन का सामना बीजेपी को है उससे शायद अगली बार चोथी बार जो वजीर आजम या चोथी बार इक्तिदार में आने का बीजेपी का खाब है और चकना चूर होने के इमकानात है इसके साथ अपने मिजमान मदर्सक को दीजी का अजाज़ आप अखेज आप को दिल स्वें दुनिया की का री सुना का ब्लोक बस्टर साइस फिक्शन फिल्म उम्रो अयार इड के रोल से दावां सेनमा घरों में रिलीस हम तुम्हें प्रोटेक्ट कर सकते हैं जिदी टेक्नोलजी अच्छूता मोजू अपनी करीबी सेनेमा हॉल जाएं चेक करें और देखना न भूलें इस इलाखे में लाका की अकुमत चलेगी